दोस्तों यदि आपके विवाईक चिवन में तक्रार हो रही है कलेश हो रहा है और कलेश इतना जादा हो गया है कि कभी कभी पती पत्नी एक दूसरे का मुह देखना भी नहीं चाहते हैं तो बस आप पंडित प्रदीब जी मिश्रा द्वारा बताया गया ये उपाय एक बार कर लीजिए श्री शिवाय नमस्तूब्यम दोस्तों आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है इस चैनल पर पंडित प्रदीब जी मिश्रा द्वारा बताया गया उपायों के बार करने के लिए आपको किसी भी लाल फुल का रस जैसे गुलाब या अन्य कोई फूल जिसका कलर लाल हो उस फूल का पत्तियों का रस निकालना है उसे किसी बरतन में ले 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 अब इस रस को जिस दिन रईवार प्रदोश पड़ता है उस दिन शाम के समय प्रदोश काल में माता पार्वत्ती के चरणों में इश्पर्ष कराकर घर ले आए अब पती-पत्नी दोनों एकी आसन पर बेटकर अपनी आख बंद करकर वो रस अपनी आखों पर लगा ले इस उपाय को करने के बाद पती-पत्नी का जगड़ा हमेशा करी खत्म हो जाएगा यदि किसी पती- वीडियो को अंततक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सस्क्राइब करना ना भूलें